अपमान तो सचमुछ बहुत महंगा पड़ा पूरे भारत को ननहीं जानने स्वामी जी के रसोये को धन का प्रलूभन देकर दूध में विश्मिलवा दिया कहो जगनात स्वामी जी दूध दूध लाया हूँ अच्छा अच्छा लाओ पीली जेना माराज हाँ पीता पीता जगनात जगनात जी माराज कुछ मिलाया है तुमने दूध में क्या नहीं माराज नहीं सच बताओ जगनात जी माराज गलती होगे माराज यह तुमने क्या किया जगनात यह तुमने क्या किया माराज बड़ी भूलोगे माराज बड़ी भूलोगे पुलिस तुम्हें नहीं छोड़े की जगनात माराज माराज गुरू दत्य जी आप भी आ गए पंजाब से मैं तो कल ही आ गया था कैसे है सौमी जी रोम रोम से काच फूट कर निकल रहा है देह अगनी की तरह जल रही है एक बूंद भी कंट से नहीं उतार पा रहे है पता नहीं शरीर में प्रान कैसे टिके है सारी उम्र मैं तर्क दिया करता था परमात्मा नहीं है पर सौमी जी को देखकर मेरे प्रानों से उत्तर आ रहा है परमात्मा यहीं है परमात्मा यहीं है स्वामी जी बहुत कष्ट हो रहा है कष्ट की तो कोई बात नहीं तुख मात्र ये है कि वेदों का भाश पोरा ना कर बाया गुरुदत जी स्वामी जी भीमसे जी स्वामी जी आत्मानन स्वामी जी क्या चाहते है यही चाहते हैं कि आप स्वस्त हो जाए महाराज दे तो नश्र एक दिन सब को छोड़नी ही है तुम आनन्द से रहना आनन्द से स्वामी जी अभी हमें आपका मार्क दर्शन चाहिए स्वामी जी जी स्वामी जी जी स्वामी जी क्या तिथी है वार क्या है क्रिश्न पक्ष का अंत शुक्ल पक्ष की आदियमा वस्या है स्वामी जी मंगल वार है हाँ क्रिश्न पक्ष का अंत शुक्ल पक्ष का आदियमा अच्छे लीला रची प्रभू तैने अच्छे लीला रची प्रभू तेरी यही इच्छा है हेश्वर तेरी इच्छा पूलो तेरी इच्छा पूलो सुनों व्योम में ध्वनी वूंजती क्या कहती है पीर हृदय की गहरी है पर समय कहां जो ठहरे कोई जियो तिपथ पर चलने वाला पथिक सदा चलता रहता है अंधकार में अंतर मल का दीप लिये जलता रहता है तीस अक्टूबर सन अठारह सो तिरासी दीपावली जब भारत के ग्राम ग्राम नगर नगर में कोटी कोटी दीप जल रहे थे तब मा भारती के भाग्य का यह देदीप यमान सूर्य अस्त हुआ आईए उस युग द्रश्टा युग पुरुष युग प्रवर्तक को सची श्रद्धान्जली देने के लिए विश्व को आरिय बनाने के लिए हम सब कृत संकल्प हो जाएं प्रवादी प्रवक्ष युग जाएं प्रणा, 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 दिशिवर तुम को शक्षत प्रणा जब तक नभ में सूर्य रहेगा, जग में रहेगा, प्रणा, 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 प्र को शत्षत रेला, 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 रेला संधच्छत्वं संधदथ्वं संभो मनां से जानता विवाबा गम्यता पूर्वे संजाना ना उपासते जिसने सोया देश जगाया ऐसा महा पूर्शेक आया पूरव पश्चिमा उत्तर देश जगाया ऐसा महा पूर्शेक आया पूर्व पश्चिमा उत्तर देश जगाया दिशा दिशा से स्वर्य आया प्रॉर्व प्रॉर्य आयां। रिश्य वर्य तुम को शक्षत प्रेला प्रेला, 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 प्रेला हमनी साली कर कुरिया है अपने हगय में खाड लिया है हम उने ये संवन खल्प किया है अपने हगय में खाड लिया है मुझने कभी ना देंगे उसे हम तुमने जो रॉशन दीपुर किया है व्रणा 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 विश्वन तुमको शक्षक्रा प्रणू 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 ठरणू दिशिवर्तम को शेक प्रणू शाष्ष निश्यवरभं को शजज़ग्रेनाँ झाल गुट एट जो टाभ टॉट आव दो जोड़ा वीजिय। तो गिवाव विवान वीजिव हान जो हुटकि आपके प्रहा हाद करस भीजिग सामदा आपक। देनन्सारस् theta it was an amazing performance on the stage the interstage performance was directed by and a we are really grateful for his gift of time in preparing the children and give his best on the stage please give a big round of applause for Swami Nitananji who has prepared the entire drama who has written the skit and prepared the children thank you now I would request Acharya Shri to please come on to the stage and bless us guru kuli a parampara jokival vedapara adharit he was Vedo के साथ आधुनिक शिक्षा का समनवय करके एक इस नए वैज्यानिक शिक्षा भियान का सूत्रपात करने के पीछे बहुत बड़ी प्रेणा शद्धे आचारी श्री की है और गुर कुलम के पीछे एक टैग लग गया था कि ये केवल वेद पढ़ाते हैं तो एक नया नाम ये आचारे कुलम नाम भी शद्धे आचारी जी का ही प्रस्ताव है और इने के संकल्पना इसके पीछे तो आचारे श्री का बहुत-बहुत अभिनंदन है इस पूरे अनुष्ठान के पीछे उनके पुर्शार तप और द्रिष्टे के लिए ओम् आज के इस वार्शी के उत्सब के आचारे कुलम के कारे क्रम में हम सब के मध्य में आज के मुख्य अथिती के रूप में पधारे हुए मेरे बड़े भाई माननी इस्री प्रकाश जावड़े गर्जी जिनके हिरदय में भारती संस्कृती भारती परंपरा और भारत वस्ता है मानव का संसाधन मंत्रा ले को आप अभी नित्रित्त प्रदान कर रहे हैं ऐसे माननी मंत्री जी का मैं हार्दिक अभिनंदन और वंदन करता हूं हम सब के लिए हमारी सारी कारिक्रम सारी गतिविधियों में श्रदे स्वाम जी की पावन उपस्थिती रहती ही है परन्त जब इस थूल रुप से श्रदे स्वाम जी सामने होते हैं तो उसकी दिविता और भविता अतूलनी और अवर्णनी हो जाती है तो श्रदे स्वाम जी को भी मेरा नमन बच्चों ने हमारी बहुत ही प्रिये छात्रों ने छात्राओं ने नन्य मुन्नों ने इतनी सुंदर प्रस्तुति दी की ऐसा लगता था मानो वो विद्यार थी न हो करके प्रोफेशनल्स हों इतनी सुंदर प्रस्तुति के लिए बच्चों को मेरी बहुत शुब कामना है बहुत आशिर बात्स उन बच्चों को तयार कराने के लिए और इस हमारी आचार कुलम के निदेशक मानियस सैनी जी हमारी आदर्निया बहन प्रिंसिपल मैडम जी बहन जानवी पूरी हमारी शक्ति ने इन आचार कुलम के बच्चों को रिशीद आयनंद के इस प्रस्तुति के लिए रिशीद आयनंद का वह जीवन कुछ घंटों में जीवन तह उठा उसके लिए आप सबको मेरी बहुत शुब कामना है आज इस कारिक्रम में यहाँ पर उपस्थित सभी हमारे संस्थानों के वरिश्ट कनिश्ट सभी प्रबुद्ध जन और बच्चों के सभी अभिभाबक गण महविद्ध दले और विश्विद्ध दले के छात्र छात्राएं और हमारे वैदी की परंपरा के सभी सन्नासी साध्वियां और सभी ब्रह्मचारी भाई वहनों को सबको मेरी बहुत शुब कामना है महर्शिस्वामी दयानंद एक ऐसा योध्ध सन्नासी जिस सन्नासी ने घर छोड़ा था सच्च शिव को पाने के लिए मृत्व के रहस्य को जानने के लिए घर से बाहर निकला तो सामना हुआ उसने देश की उस दशा को देखा उस दुर दशा को अनभब किया जिसके द्वरा देश कहीं गर्त में जा रहा था देश के करड़ों लोग पीडित थे दुखी थे संस्कृती से भी मुक थे भूखे पेट थे सिक्षा और विद्या के नाम पर कहीं न कहीं महाँ भी चली थे उस सब को देख करके उस रिशीद आयनंद ने जिस मिशन को जिस अभियान को उसने आगे बढ़ाया मैं इतना ही कह सकता हूँ रिशीद आयनंद न होते गुरुकुल न होते गुरुकुल न होता तो न श्रदे स्वामी जी होते न हम होते आज यह पतंजली का यह विशाल सुरुप इसका मूल है वैदिक संस्कृति इसका मूल है गुरुकुल ये परंपरा इसका मूल है रिशीद आयनंद की वहा अनुपम सिख्षा का परिणाम उसका देल गुरुकुल शब्द के उच्चान करने मात्र से हमशदे वंदनीय महरसित स्वामी दयानंद को समर्ण करते हैं वहीं हमारे जेहन में समर्ण हो आते हैं परंवंदनीय गुरुकुल ये परंपरा के प्रवड तक स्वामी शुद्धानंद जी का स्वामी शुद्धानंद जी ऐसे हुतात्म थे जिनों ने संपूर्ण जीवन लगा करके उस गुरुकुली परंपरा को प्रारंब किया लोगों ने कहा स्वामी शद्धानंद तुम्हारा कुछ दिमाख सटक गया है क्योंकि जिस तरह की सिक्षा की तुम कलपना कर रहे हो इसको पढ़ने के लिए कोई नहीं आएगा जब ऐसा शद्धानंद से कहा गया शद्धानंद ने कहा मेरे दो पुत्र हैं सबसे पहले मैं दो पुत्र को गुरुकुल में प्रवेश कराऊंगा ऐसा कहकर कि उन्होंने बच्चों को प्रवेश दिलाया जब बच्चों का प्रवेश हो गया एक दो वर्ष के बाद में सवामी शद्धानंद के कानों में ये शब्द सुनाई पढ़ने लगे बोले यह ज़्यादा समझदार है क्योंकि इसके पास बहुत संपत्ती है अपने बच्चों को ना भी पढ़ाएगा अनपड भी रखेगा अपनी समपत्ती तो ये बच्चों को देदेगा बाकि जिन बच्चों को इकटा किया हुआ है उन बच्चों के लिए क्या ये तो उनको तो कुछ मिलना नहीं है तभी उसी दिन स्वामी शद्धानन्द संकल्प लेते हैं कि मैं अपनी संपून संपत्ती को गुरुकुल को दान करता हूँ मेरी संपत्ती में से मेरे बच्चों को कभी कुछ प्राप्त नहीं होगा ऐसे शद्धानन्द के तप और बल से यहाँ गुरुकुली परमपरा जीवित और जाकरित हुई हम सब को गर्व है गौरव है इस परमपरा में हमको पढ़ने का जीने का और इस परमपरा को आगे बढ़ाने का भगवान ने हमको मौका दिया और हम सब को वह स्वबसर प्राप्त हुआ इतिहास बनता है इतिहास बन भी रहा होता है लौड मैकाली की उस इक्षा पद्धती को उस सवस्था को अभी आपने इस चलचित्र के माध्यम से नाट्ट प्रस्तुति के माध्यम से जाना आज हमारे मिध्य में हमारे माननी ये मंत्री जी है बहुत समय से पतंजली की एक कंठा श्रदे स्वामी जी का एक सौपन है जो जिस पीडा को स्वामी दायनन ने अपने दिल में लेकर के वह आगे बड़े थे उसी पीडा को अपने हृदे में लेकर के उस पीडा के परिणाम रुपाजपूरी दुनिया में योग और आईरवेत की जिस पूनित कारी को स्वास्ति और सिख्षा के जिस पूनित कारी को श्रदे स्वामी जी कर रहे है वहाँ पर सरकार की एक छोटी सी छोटी सी सुकृति की आवशक्ता है वह है वैदिक सिक्षाबोन और आज मानिय मंत्री जी है मैं एक निविदन करना चाहता हूँ मानिय मंत्री जी कुछ भी करना पड़े जिंदगी में आपने काम कर दिया तो काल के भाल पर जो आप नाम लिख जाएंगे वो अमिट होगा जैसे आज हम गाली देने के लिए लाड मैकाले को याद करते हैं उसी तरह से या इस तूदी के लिए यदि भारती किसी शूरवीर को पुरी देश और दुनिया याद करें तो वो आप बन सकते हैं क्योंकि समय सब को नहीं मिलता है अब सर सब को नहीं मिलता है जो आपके हाथ में है इससे बड़ा अब सर भी जीवन में कुछ नहीं हो सकता है तो मेरा यही निविदन है हम उसके लिए पुरी सब कुछ हमने कुरवान किया हुआ है वह माभारत के लिए राष्ट के लिए बारतिय संस्कृति के लिए और इस परंपरा के लिए तो इस परंपरा को बचाने का एक जो गुरुत्तर दाईत है हम तो ताले बन सकते हैं भाई मेरे चावी तो आपी हो सकते हैं तो उस चावी से उस ताला खुल जाएगा इसमें कोई शंका और सेंशे नहीं जब सरदेश स्वामची ने इस आचारे कुलम का प्रारंब किया तो बहुत लोगों ने यही कहा था कि बाबा जी पता नहीं क्या करना चाहते हैं क्योंकि बाबा जी कभी नॉर्मल ना करते हैं ना सोचते हैं अब उस अबनॉर्मल्टी में जिसको जितना जिल जाए और जिसको जितना समझ में आ जाए तो लोगों को नहीं समझ में आया जिनको समझ में आया उन्होंने अपने बच्चे भीज दिये तो जब यही टेंथ के एक्जाम आये सिवेसी के जब रिजल्ट्स आए एक्जाम के बाद में तो दुनिया ने देखा कि बावा जी तो कुछ विशेशी करना चाहते हैं और हमें प्रसन्नता है कि यह दि हम भारतिय सिख्षाबोड की बात कर रहे हैं तो हम थियोरी की बात नहीं कर रहे हैं प्रैक्टिकल सारी दुनिया आकर के आचारी कुलम को देख सकता है यह हमारा एक जंपल और उधारन है यह हमारा आदर्श आचारी कुलम वईदी की सिख्षा का भारतिय सिख्षा का एक उधारन है हमें भाशा से विरोध नहीं है हमें किसी जान विज्ञान से विरोध नहीं है हम एकी बात कहना चाहते हैं कि पहले अपनी मां को सुविकार करो फिर आंटी को सम्मान दो पहले हमारी संस्कृत और संस्कृती पहले हमारी हिंदि उसके बाद में अंग्रेजी, जर्मन, फ्रेंच जो भी चाहिए वो सब भी हमको पाना है इसी भावना से हम इसको आगे बढ़ा रहे हैं आज वह एक ब्यापक सरुप लेता हुआ चाहरा है तो इसी निविदन के साथ में आज आपके पधारने पर आपके यहाँ पर आगमन पर उनहां पतंजली परिवार आपके प्रती कृतजिता के साथ नमन करता है बंदन करता है तो मेरी भी बहुत शुब कामने आपसों को प्रड़ाम ओ